Hello friends, welcome to my channel Gk cafe. देखिए, ये लोगों की बहुत क्वेरी होती है, मेरे पास भी कुछ कमेंट आए हैं, ज़्यादा नहीं बट आते हैं, कभी कभी आते हैं, और उसका मैं सोचता हूँ कि वीडियो बनाऊँगा, कभी बनाऊँगा, बट नहीं बना पाता कि mock test कौन से यूज़ करें। ये बहुत वैल्यूबल है टॉपिक और बहुत ज़रूरी है कि क्योंकि किसी भी एग्जामिनेशन को क्रैक करने के लिए आपके लिए mock test बहुत वैल्यू करता है। तो कहाँ से करें, कहाँ से ना करें, सभी चीज़ पर डिस्कस करेंगे। मेनली मैं तीन चीज़ों पर डिस्कस करूँगा कि देखिए mock test किस बेस पे लगाना है, किसी को ये नहीं पता होता, डेली लगाना है, मंथली लगाना है या वीकली लगाना है, इस पर बात करेंगे। दूसरी बात करेंगे कौन सी जगह से लगाए। बहुत से ऐसे प्लेटफॉर्म हैं जहाँ पे आपको mock test लगाने के ऑप्शन मिलते हैं, पेड मिलते हैं, फ्री मिलते हैं, कहाँ कहाँ समय मिलते हैं, हमें कौन कौन से सोर्सेज पे जाना है। दूसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी सबसे ज़रूरी है कि ऑफलाइन लगाएं कि ऑनलाइन लगाएं, ये मैं अपने हिसाब से ही बताऊंगा क्योंकि मैंने कैसे लगाए थे ये आपके लिए बहुत बेनिफिट करेगा, क्योंकि लोग ज़्यादातर ऑनलाइन की तरफ भी भागते हैं। उस चीज़ का मैं बताऊँगा कि कमी क्या रहती है और क्या फ़ायदे रहते हैं दोनों के, वो चीज़ों पर हमें बात करनी चाहिए। ठीक है, ओवरऑल सभी समझाऊंगा आपको कि आपके लिए क्या बेनिफिट करेगा। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगी, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि IBPS एग्जामिनेशन में अब कुछ ही दिन बचे हैं, अनअकैडमी एक अकोलेड फ्री टेस्ट सीरीज लेकर आया है जो हर महीने की अट्ठारह तारीख को होगा। इस बार IBPS PO mains का है, उस पर बेस्ड होगा पूरी तरीके से और फ्री है। देखिए, इसमें आपको कोई कोर्स देने की ज़रूरत नहीं है। इसमें कवर होगा आपका English, Reasoning, क्वांट जो बैंक एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। बिल्कुल फ्री है और बिल्कुल फुल लेंथ में होगा। अटैम्प्ट करने पर आपको मिलेगी परफॉर्मेंस रिपोर्ट, जो आपकी परफॉर्मेंस होती है कैसे किस बेस पर, और टॉप फाइव rankers उनको मिलेंगे Amazon voucher five thousand, four thousand, three thousand, two thousand and one thousand का, जो टॉप फाइव rankers होंगे, राइट। और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके वहाँ पे लिंक पे जाके एनरोल कर सकते हैं। देखिए, इसमें मैं सभी आपके सॉल्यूशन करूँगा आपके लिए कि कोई भी mock test से रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम ना आए, क्योंकि मेरे को मैंने बहुत फेस करी थी, तो आपको सभी चीज़ बताऊंगा। ये नहीं कि कौन से आपको ज़रूरी है कौन से mock test, ये भी है कि किस तरीके से लगाना है। तो सबसे पहली बात करते हैं कि ऑफलाइन के ऑनलाइन, बहुत लोगों को इसमें प्रॉब्लम होती है। मैं अपने बारे में बता रहा हूँ आपको स्पेसिफिकली, मेरी बुक भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने ऑफलाइन पे ज़्यादा कमांड किया था ऑनलाइन के बजाय। क्यों, रीज़न क्या है? देखिए, मेरे टाइम पे ऑनलाइन एग्जामिनेशन थे, ऐसी बात नहीं कि मैंने एग्ज़ाम जब दिया था ऑफलाइन था, ऐसा नहीं था, मेरे में वो ऑनलाइन था। बट मैं ऑफलाइन की तरफ इसलिए जाता था क्योंकि देखिए ऑनलाइन का एक ही पर्पज़ होता है, क्योंकि आपको फ्रेंडली होना चाहिए उस सिस्टम के साथ, मतलब आपको थोड़ा बहुत कंप्यूटर के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, मतलब आपको माउस तरीके से चलाना आना चाहिए, बस यही रीज़न होता है ऑनलाइन और ऑफलाइन में थोड़ा सा डिफरेंस। बाकी मैं आपको बताता हूँ, देखिए ऑफलाइन की तरफ आप कैसे जा सकते हैं, इसका बेनिफिट क्या होता है और इसके नुकसान भी क्या होते हैं। सबसे पहली बात बेनिफिट देखिए ऑफलाइन के, तो सबसे पहली बात आपको जब टेस्ट लगाते हैं आप किसी भी चीज़ को, तो आपको जाहिर सी बात है आपके पास दो सौ क्वेश्चन आ रहे हैं या सौ क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपको प्रॉब्लम तो आएगी किसी ना किसी क्वेश्चन पे जो वो इंपॉर्टेंट भी होता है। तो आपको जैसे उसमें दिक्कत आ गई तो आप उसको डायरेक्टली नोट डाउन कर लीजिए, वहीं पे मार्क से कर लीजिए, हाईलाइटर कर लीजिए, उसको कुछ भी मार्क करके फिर जब आप दोबारा उसको एनालिसिस करने जाते हैं वो बहुत वैल्यूबल रहता है, क्योंकि लिखी चीज़ को आप पढ़ लेते हैं बहुत वैल्यूबल रहता है बजाय ऑनलाइन के। ऑनलाइन में आप ना तो कोई टिक कर सकते ना कुछ कर सकते, और लोग इसमें आलस करते हैं। सबसे बड़ी बात मैं खुद करता था कि मैंने देखा ऑनलाइन में अच्छा अच्छा ये ठीक है, मैंने उसमें एग्जामिन किया, एग्जामिन कर लेता था, फिर उसको रिवाइज़ नहीं करता था। एग्जामिन करना बहुत अच्छी बात है, वो तो एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़रूरी है, आपने टेस्ट को लगाना उसको एग्जामिन तो ज़रूर कीजिए, बट उसके बाद आपको उसको रिवाइज़ करते रहना बहुत ज़रूरी है। ये बहुत वैल्यूबल रहता है और लोग बहुत कम करते हैं, इसलिए ऑफलाइन को मैं इस चीज़ पर अच्छा मानता हूँ। दूसरी बात बताऊँगा भी कि, कि आपको कौन सा करना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात देखिए, अगर आपको कई लोग सोच रहे होंगे कि ऑनलाइन का हिसाब टाइम अलग होता है क्योंकि वहाँ पे टाइम आता रहता है। फिर दूसरी बात आपको ये रहता है कि आ, मेरे उस हिसाब से मैं माउस कैसे चलाने के फ्रेंडली हूँ, तो मैं आपको क्लियर करता हूँ। देखिए वहाँ पे टाइम कम कर लीजिए, क्योंकि आपको पता है क्योंकि माउस को क्लिक करने पे, कर्सर इधर उधर करने पे, क्वेश्चन को आगे बढ़ाने में, पीछे करने में टाइम लगता है। इसलिए हम सोच रहे होंगे कि ऑफलाइन में हमको टाइम बच रहा है हमारा, क्योंकि हमने डायरेक्ट क्वेश्चन देखा, टिक करा और हमारे लिए ईजी हो जाएगा, कर्जर वर्जर का कोई काम नहीं है। तो मैं आपको बताता हूँ वहाँ पर टाइम कम कर लीजिए। जैसे कि ऑनलाइन का साठ साठ मिनट का एग्जामिनेशन होता है, तो आप वहाँ पर दस मिनट कम कर लीजिए। ये सोचिए कि मेरे पचास मिनट का क्वेश्चन, पचास मिनट का मेरे को टेस्ट देना है पूरा, ठीक है। पाँच मिनट भी मैं बोलता हूँ पाँच मिनट कम कर लेंगे, वो भी वैल्यूबल है, बट आप दस मिनट कम कर लीजिए कि मुझे दस मिनट कम करके पचास मिनट में इस पूरे टेस्ट को ऑफलाइन को देना है। उसमें फिर अपने नंबर को एग्जामिन कीजिए कि आपका वैल्यू रहता है, ठीक है। ये बात तो ऑफलाइन का हो गया कि आपके लिए बेनिफिट यहाँ पे करता है। दूसरी बात, अब दूसरी बात क्या, अब ऑनलाइन के मेरिट्स को देखते हैं क्या उसके लिए हमारे लिए वैल्यूबल है। देखिए पहली बात, जिन लोगों को कंप्यूटर के साथ फ्रेंडली नहीं है, जैसे जिनको ज़्यादातर आदत नहीं है, फ्रेंडली होना भी अलग चीज़ है, और उन क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना और हमारे को फटाफट माउस को कैसे शिफ्ट करना है, कैसे उनको क्वेश्चन को स्क्रॉल करना है, ये सभी चीज़ की हमें आदत होनी चाहिए, क्योंकि हमें एग्जामिनेशन से पहले हमें उसी पर टेस्ट देना है, पेपर देने भी हमें उसी सिस्टम पर जाना है, राइट। ये तो सबसे ज़रूरी है, इसको तो देना ज़रूरी है, बट मैं आपको इसको समझा रहा था कि ऑफलाइन भी आप दे सकते हैं टाइम बचाने के लिए। सबसे पहली बात तो आपने ऑनलाइन तो देना, ये तो वैल्यूबल है। दूसरी बात देखिए, इसमें एनालिसिस अच्छा मिल जाता है। मान के चलिए आप ऑफलाइन दे रहे हैं, ऑफलाइन की कोई बुक ही आप प्रायोरिटी देंगे, उसमें कई बार होता है जैसे किरण के प्रीवियस के सेट आते हैं, सॉरी सेट आते हैं या कोई भी सेट लगा रहे हैं, तो उसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दिया जाता है। और ऑनलाइन में आप जाएंगे ना तो वहाँ पर आपको ईजिली सब चीज़ का मिल जाता है। क्या आप कोई भी टेस्ट सीरीज़ की तरफ जाइए, सभी जानते होंगे इस बारे में। तो पहली बात तो बेनिफिट ये करता है ऑनलाइन का। दूसरी बात, हम फ्रेंडली हो जाते हैं हमारे एग्जामिनेशन के हिसाब से, ये बात क्लियर हो गई। अब हम सोचें कि दोनों करें कि नहीं, तो मैं बोलूँगा आप दोनों की तरफ जाइए। देखिए ज़्यादातर कोशिश कीजिएगा कि ऑफलाइन टेस्ट दे लगाते रहिए, बट महीने में दो टेस्ट ज़रूरी है, मिनिमम बता रहा हूँ, ऑनलाइन के साथ ज़रूर जाइए, क्योंकि आपका फ्रेंडली होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो आपको जैसे ज़्यादातर टाइम मिल रहा है तो वीक में एक लगाते हैं, तो वीक में एक लगाइए और वो भी ऑफलाइन का लगाइए, ठीक है। वह वेरी करता रहता है कि आपकी जब प्रिपरेशन कैसी चल रही है, जब ज़्यादा अच्छी हो गई तो आप ज़्यादातर टेस्ट पे डिपेंड रह जाएंगे, तो उतने हिसाब से डिपेंड कर सकता है कि वीक में आप दो लगा रहे हैं या एक लगा रहे हैं। तो मैंने ऑफलाइन ऑनलाइन बता दिया, मैं तो दोनों लगाता था, आपको सिंपली बताऊँ, मैंने एक बुक ले रखी थी, प्रीवियस के सेट लगाता था उसमें से, ठीक है, और वहीं से मैं एग्जामिन करता था कि मेरे जैसे प्रीवियस के कुछ पेपर हुए हैं सेट पेपर, उसमें मेरे कितने नंबर बैठ रहे थे कट ऑफ के हिसाब से, ठीक है। ये बहुत वैल्यूबल रहता है। ऑनलाइन मैं इसलिए देता था क्योंकि मेरे को उस करंट सिनेरियो के हिसाब से भी रहना चाहिए था। तो आपको क्या करना है, ऑफलाइन भी ले लीजिए और ऑनलाइन आप परचेस कर सकते हैं। मैं आपको बताऊँगा आके क्या करना है, कौन सी परचेस करनी है, राइट। ये तो आपका हो गया पहला बात। जैसे मैंने आपको बोला था IBPS एग्जामिनेशन को लेकर स्पेसिफिकली अनअकैडमी अकॉलेट फ्री टेस्ट सीरीज लेकर आया, आप उसको देख सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं उसमें जाके। और 18 तारीख को जो एग्जामिनेशन में किसी भी एग्जामिनेशन के लिए टेस्ट वैल्यूबल होता है, ये स्पेसिफिकली किसके लिए, IBPS एग्जामिनेशन को लेकर। और इस बार जो होगा IBPS PO मेंस के लेवल का होगा, जो सारे सब्जेक्ट होते हैं आपके, English हो गया, क्वांट हो गया, Reasoning हो गया, फुल लेंथ टेस्ट होगा जैसे मैंने आपको बताया था। और अटैम्प्ट करने पर आपको परफॉर्मेंस रिपोर्ट मिलेगी जो हर किसी भी एग्जामिनेशन के लिए वैल्यूबल रहता है। और इसमें कुछ अच्छी चीज़ ये है कि आपको टॉप फाइव रैंकर जो होंगे उनको उनके हिसाब से गिफ्ट या प्राइज़ मिलेगा। तो आप जाके लिंक मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके एनरोल कर सकते हो और टेस्ट दे सकते हैं, आपके लिए वैल्यूबल होगा। अब बात करते हैं कि ये बहुत वैल्यूबल है कि वीकली करें, डेली करें कि मंथली करें, तो हमको कैसे करना है। ये जैसे current affairs का होता है सिनेरियो, वैसे इसमें भी होता है। तो सबसे पहली बात मैं अपने साथ के बता रहा हूँ, मेरे बहुत से फ्रेंड्स हैं, उन्होंने डेली mock test लगाते थे, जिसको कहते हैं बिल्कुल ही गलत है। देखिए खुद समझिए, और ये ज़्यादातर क्या होता है कि एग्जामिनेशन से पहले कुछ ज़्यादा होने लग जाता है। मैं आपको समझाऊंगा इसकी प्रॉब्लम क्या है। डेली लगाएंगे तो देखिए इसमें क्या होता है, सबसे पहली बात क्या है, टेस्ट को करने से पहले अगर आप mock test लगा रहे हैं तो उससे वैल्यूएबल सबसे ज़्यादा चीज़ है आपको उसका एनालिसिस करना, क्योंकि आपको देखना आपकी कमियां क्या हैं, उन कमियों को सुधारना। टेस्ट का मतलब क्या, हमको सुधारना। लोग ये नहीं सोचते, लोग सोचते हैं जितने हम टेस्ट लगाएंगे उतने हमारे लिए वैल्यूएबल हो जाएगा और हम फटाफट कर करके निकल जाएंगे। ये बहुत ही गलत सोच है। मैं ज़्यादातर लोगों को देखता हूँ कि हमको mock test एक तरीके से हमारी ड्यूटी है, ये नहीं, हमको ये समझना है कि हमारे कितने क्वेश्चन हम उस हमारे में कितनी कमियां हैं वो टेस्ट के थ्रू हमको पता चल जाए। तो आपको देखिए ज़्यादातर मैं बोलूँगा वीक में तो ज़रूर एक लगाइए, ठीक है, वीकली लगाने की कोशिश कीजिए। हाँ, ये वेरी कर जाएगा आपके एग्जामिनेशन के हिसाब से। अगर आप एग्जामिनेशन के टाइम पे बहुत आपकी अच्छी प्रिपरेशन हो गई तो वीक में दो लगा सकते हैं, जो मैं आपको पहले ही बता रहा था। ज़्यादातर मंथली तो लगाना ही है आपको, मंथली में एक ओवरऑल समझ लीजिए कि मुझे कैसे लगाना है। दूसरी बात देखिए, सब्जेक्ट वाइज भी मैं आपको बता देता हूँ कि सब्जेक्ट में आपको लगाना कैसा। देखिए मैथ्स का सेपरेटली लगाने की कोशिश कीजिएगा। मैं हमेशा अपने mock test में बताता हूँ, अगर प्रिपरेशन बताता हूँ स्ट्रेटेजी, तो मैं बोलता हूँ सेपरेट mock test जरूर लगाइए मैथ्स का और Reasoning का, क्योंकि ये ज़रूरी होते हैं टाइमिंग के अंदर आपको कंप्लीट करना। हम एक ओवरऑल सब्जेक्ट के हिसाब से लेके चलते हैं तो हमको दिक्कत होती है। ये बात आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। आपको mock test में आपको एनालिसिस करना है, तो ये तो आपको क्लियर मैंने कर दिया है कि आपको वीकली करना बहुत वैल्यूबल है। वीक में करिए, एक पाँच छः दिन अपने प्रिपरेशन लगाइए, संडे को आप बैठिए और उस दिन mock test लगाइए। संडे को बस एक ही काम रखिए कि mock test करना है, उसके बाद एनालिसिस करना है कि मेरी प्रिपरेशन किस ट्रैक पर चल रही है और क्या मेरे अंदर कमियाँ आ रही हैं। ये तो आपका क्लियर हो गया, ठीक है। अब वीक वीकली मैंने बोला, ये मत सोचिएगा मंथली भी जाना है। कई लोग मंथ में एक लगाते हैं पूरा, वो बेकार है, इतना टाइम मत दीजिए, क्योंकि mock test से हमारे अंदर बहुत सी इंप्रूवमेंट भी होते हैं। वीक पे देखते रहेंगे तो बहुत वैल्यूबल रहेगा। मंथली बहुत ज़्यादा लंबा टाइम हो जाता है, एग्जामिनेशन तो लगभग हर अंतराल में कितने हो जाते हैं, तीन चार महीने में एग्जामिनेशन होते रहते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो नॉर्मली आपको तीन चार mock test लगाने को मिलेंगे। तो मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि वीकली लगाइए, वो आपके लिए बेनिफिट करता है। तो ये चीज़ तो आपकी क्लियर हो गई। अब इसके बाद हम बात करते हैं जो सबसे चीज़ इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको पहले ही बता दी कहाँ कहाँ से। सबसे पहले बताइए ऑफलाइन या ऑनलाइन, तो मैंने बोला दोनों कर लेना। दूसरी बात मैंने आपको बताया कितने मंथ कितने टाइम का करना है, तो आपको करना है वीकली, ठीक है, वीकली mock test पे जाना। तीसरा जो इंपॉर्टेंट है जिसके लिए आप देख रहे होंगे कि कहाँ से करना है, ये बहुत वैल्यूबल है। देखिए मैं आपको पहले कंटेंट जो प्रोवाइड कराते हैं mock test के सभी के मैं आपको प्लेटफॉर्म बता देता हूँ। जैसे कि आपने सुना होगा वाईफाई स्टडी, आपका एग्जाम्पल भी सुना होगा, जितना मैंने मेरे टाइम पे मैंने नहीं सुना था, बट अब मैं सुनता हूँ लोगों के मुँह से। दूसरी बात एसएससी ट्यूब, आपका क्यू मैथ्स भी टेस्ट सीरीज देती है, ग्रेड अप हो गया आपका, टेस्ट बुक हो गया, के डी कैंपस, पैरामाउंट के साथ आते हैं कि नहीं आते, ठीक है, अन अकेडमी ये भी टेस्ट सीरीज़ देती है। तो मैं आपको बता रहा हूँ, आपको किसी भी सोर्स पे ये सोचना कि हाँ ये मेरे लिए बहुत वैल्यूबल है, ऐसे कुछ नहीं सोचना। और पहली बात बताऊंगा, इसके बाद ये भी बता देता हूँ कि आपको फ्री मिलेगा या फ्री मिलेगा या आपको पेड करने की ज़रूरत पड़ती है। सबसे चीज़ पहली क्या है, आपको mock test के लिए मैं हिसाब से बताऊँ तो सबसे ज़्यादा कोशिश करिए, अगर आप मंथली एक लगाते हैं, मंथ में एक बहुत ज़रूरी जो मैंने आपको बताया था वो ऑनलाइन टेस्ट लगाइए, वो भी ऑल इंडिया लेवल का जो लाइव टेस्ट होता है। ये आपको बहुत वैल्यू करता है आपकी प्रिपरेशन को ट्रैक करने में। मैं हमेशा ज़्यादा वैल्यू देता था लाइव टेस्ट की, जब मैं सोचता था कि लाइव टेस्ट में कितने मेरी रैंक आ रही है, बहुत वैल्यू रहती है। तो ये तो फ्री होता है, आप किसी भी प्लेटफॉर्म, जितना मैंने नाम बताया, अनअकैडमी हो गया आपका, टेस्ट बुक हो गया, ये सभी जितने प्लेटफॉर्म है सभी एक लाइव टेस्ट जरूर देते हैं, वो शायद मेरे हिसाब से फ्री होता है, ठीक है, चाहे वो वाईफाई स्टडी हो कहीं भी हो, इनके साथ जाइए। बट सबसे वैल्यूबल आपका टेस्ट सीरीज एसएससी के हिसाब से मैं बोलता हूँ टेस्ट बुक होती है, ठीक है, ये बहुत अच्छे से कंटेंट प्रोवाइड कराता है। और मैंने पर्सनली बता रहा हूँ, मैंने इससे टेस्ट लगाता था, हालांकि मेरे पास मैंने केडी कैंपस के भी लगाए हैं, ये भी अच्छा देते हैं। एनालिसिस सबसे अच्छा मुझे टेस्ट बुक का लगा, एसएससी ट्यूब भी बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। तो ये सारे प्लेटफॉर्म जो मैं आपको बता रहा हूँ इसमें से आप कोई भी जा सकते हैं। मेरे हिसाब से तो आप टेस्ट बुक ज़्यादा वैल्यूबल है, और क्यू मैथ्स के साथ भी जा सकते हैं, इसमें एक्सप्लेनेशन अच्छा दिया होता है अगर क्यू मैथ्स के साथ जाते हैं। एसएससी ट्यूब बहुत फेमस है, कई लोगों का वेरी करता है उनकी इंटरेस्ट के हिसाब से। मैं आपको बताऊँ पर्सनली अपने हिसाब से मैंने बताया था टेस्ट बुक मैंने ज़्यादा प्रायोरिटी दी थी। और मैं आपको सिंपली बताऊँ, मैंने वाईफाई स्टडी का भी लगाया था जब मैं उस समय लाइव टेस्ट चलता था, मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे को पता चल जाता था कि कौन कौन से इस आ, महीने में लाइव टेस्ट आ रहे हैं, मैं पहले उनको नोटिस कर लेता था, फिर उसमें मैं टेस्ट लगाता था। तो सबसे वैल्यूबल है, आपको फ्री टेस्ट तो मिल ही जाएंगे, लाइव टेस्ट तो आपको लगाना ही है, और आपको परचेस करना तो एसएससी ट्यूब की तरफ जा सकते हैं। अनअकैडमी प्रोवाइड कराता है, मेरे को क्लियर नहीं है, आप जाके ज़रूर पता कीजिएगा, क्योंकि अच्छा प्लेटफॉर्म है, बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, यहाँ भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से आप एसएससी ट्यूब के साथ जा सकते हैं, ग्रेडअप भी अच्छा प्रोवाइड कराता है। ये जितने मैंने आपको बताया सारे वन ऑफ द बेस्ट है, समझ रहे हो आप मेरी बात को। जितने मैंने आपको बताया grade up, test book, Unacademy, Q maths और एसएससी ट्यूब, इनके नाम जो है आपके अपने हिसाब से देखिए। और ज़्यादातर आपको अगर वैल्यू करता है तो एसएससी के हिसाब से दो तीन मेरे हिसाब से राय नहीं मत लीजिए, यूट्यूब पे सर्च कीजिए, वो आपको बता देंगे mock test कौन सी अच्छी रहेगी आपके लिए, क्योंकि मैंने हिसाब से तो मैंने टेस्ट बुक लगाई थी, वो आपको डिपेंड करता है। पर ऐसा मत सोचिएगा कि सभी में डिफरेंस है, सभी अच्छे लेवल की प्रोवाइड कराते हैं। तो मैंने आपको नॉर्मली सभी बता दिया कि आपको कहाँ से करना है, कितने मंथ की करनी है और कौन से सोर्सेज की तरफ जाना है, ऑफलाइन या ऑनलाइन। और देखिए हमेशा बोलूँगा कि ऑफलाइन की तरफ भी रहिए। ऑफलाइन हमारा इसलिए होता है क्योंकि टाइम बच जाता है, बहुत तेज़ी से हम करते हैं, उसमें ज़्यादा टाइम हमारा लगता नहीं है। दूसरी बात, हम एनालिसिस भी बहुत ईजिली कर लेते हैं और उसमें हमारी कमियों को ट्रैक करके हम उसको लिख भी लेते हैं। कई लोग कहते हैं कि मैं ऑनलाइन टेस्ट लगाता हूँ, उनमें से जो प्रॉब्लम आती है उनको डायरेक्टली लैपटॉप जिसमें भी लगा रहे हैं उसमें से हम उसको नोट कर लेते हैं कॉपी में। ये बहुत लोगों की सुनी है मैंने, बट कोई इस पर इंप्लीमेंट नहीं करता। मैं आपको सिंपली बताऊँ, लोग बोलते हैं हाँ हमने स्पेशली कॉपी बना रखी है mock test पे जो कमी आती है, बट वो दस दिन चलता है, उसके बाद फिर वो भी ख़त्म हो जाता है। तो आप ज़्यादातर ऑफलाइन की तरफ ज़्यादा ज़रूर करें इस चीज़ के लिए, क्योंकि आपके लिए वैल्यूबल रहता है। बुक आपके सामने है, आपको दिख रहा है तो आप इजीली उसको याद कर लेंगे। खुद नोट करेंगे तो ज़्यादातर लोग इसमें आलस करते हैं। ये मेरे हिसाब से है, ये मेरा हिसाब से प्रोस्पेक्टस बताता हूँ कि मुझे क्या लगता था और क्या है।
तो ओवरऑल मैंने आपको सभी बता दिया, बहुत ज़रूरी था और इसी से करिए, आपके लिए बहुत वैल्यूबल रहेगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और देखिए वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि सबसे बड़ी बात चीज़ है कि अब कोई आपके कहने पे एफर्ट करता है तो थोड़ा बहुत आपको सपोर्ट करना चाहिए। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, थैंक यू।